Hello everyone, welcome to my channel. I am Priya and you are watching Priya's Decor Mantra. So so, आज के वीडियो में मैंने दो चीज़ों को कंबाइन किया है, एक तो शॉपिंग हॉल और दूसरा diy. तो ये जो एमडीएफ के कटआउट्स हैं ये मैंने meesho से लिए हैं और उसके बाद में diy आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो इंडियन कल्चर के अकॉर्डिंग किसी भी फेस्टिवल में rangoli का बहुत इंपॉर्टेंस होता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास टाइम नहीं है या फिर चीज़ें नहीं हैं या फिर जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं जिनके यहाँ पर कोई rangoli बनाने वाला नहीं होता है उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए meesho से मैंने ये बहुत ही अमेजिंग से कटआउट्स लिए हैं। इसमें मैं diy करने वाली हूँ और उसके बाद इसे मैं permanent Rangoli में कन्वर्ट करूँगी। इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर आपके पास टाइम है तो ऑब्वियसली आप अच्छे से rangoli बना सकते हैं, लेकिन अगर टाइम नहीं है तो भी आप rangoli से अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। इसके लिए जितने भी ये बेस कटआउट्स थे उन पर मैंने वाटर और फेविकोल का एक पेस्ट बनाकर उसे लगाया है, क्योंकि जो स्टेप्स मैं आगे करने वाली हूँ उसके लिए बेस कोटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आगे आपको बताऊंगी कि आगे की स्टेप्स क्या होने वाली है और उसको ड्राई करने के बाद में मैं इस पर colour कर रही हूँ। सो, यहाँ पर जितने भी कलर्स मैंने यूज़ किए हैं these are acrylic paints और इस पर मैंने कोई भी बेस कोट अप्लाई नहीं किया है। आई I mean mean, कोई भी बेस में वाइट colour नहीं किया है, डायरेक्ट ही मैं एक्रिलिक colour से इसे पेंट कर रही हूँ और इसके दो दो कोट्स अप्लाई किए हैं। एंड इस तरह से डिज़ाइन बना के काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो जितने भी पार्ट्स हैं सब में मैंने ब्राइट colour से यूज़ किए हैं, क्योंकि rangoli में ब्राइट कलर्स बहुत अच्छे लगते हैं। एंड इसके बाद में कुछ डिटेलिंग्स मैंने ऐड कर दी है, ये ऑप्शनल है लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा था इसलिए मैंने ये बेसिक डिज़ाइंस इस पर बना दी है। इन डिज़ाइंस को बनाने के लिए मैंने three D cone outliner use किया है, गोल्डन colour में जो मिल जाता है, इजीली अवेलेबल होता है, और इसे ड्राई करने के लिए मैं रख दूंगी। ड्राई होने के बाद हम इसमें नेक्स्ट स्टेप करेंगे। तो इसके लिए मैंने रेजिन और हार्डनर लिया है। सो ये two is to one resin hardener है। Generally two is to one coating के लिए यूज़ होता है और जो थ्री इज़ टू वन आता है वो कास्टिंग के लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पर मैं कोटिंग करने वाली हूँ और जब भी रेजिन का काम करें तो अच्छे से ग्लव्स पहन लेना चाहिए एंड इसको मेज़र करके ही अच्छे से रेजिन को लेना चाहिए। तो जो रेजिन है वो यहाँ पर मैं इसका फोर्टी ग्राम्स ले रही हूँ और जो हार्डनर है वो इसका हाफ लूँगी ट्वेंटी ग्राम्स, क्योंकि two is to one ratio में है और प्रॉपर मेज़र करके ही लेना है, क्योंकि अगर ये प्रॉपर मेज़रमेंट नहीं हुआ और ये ड्राई नहीं हुआ तो पूरा का पूरा diy ख़राब हो जाएगा। इसके बाद इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, अच्छे से दो तीन मिनट तक मिक्स करना है, स्लोली मिक्स करना है ताकि इसमें बबल्स ना आए। और जब भी आप कोई काम करें तो उसके नीचे एक प्लास्टिक शीट ज़रूर बिछा ले ताकि हमारी शीट्स ख़राब ना हो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इसके बैक साइड पर वैसलीन की एक लेयर लगा लेना चाहिए। इससे क्या होगा, जब भी हम रेजिन पोर करेंगे तो उसके बैक साइड पर कुछ भी स्टिक नहीं होगा, क्योंकि वैसलीन पर रेजिन टिकता नहीं है।
और इसके बाद में धीरे धीरे से इस पर पोर करती जाऊंगी। पोर करने के बाद में ये थोड़ा सा साइड साइड में नीचे की तरफ गिरने भी लगेगा, लेकिन हमने जो ट्रांसपेरेंट शीट यहाँ पर बिछा कर रखी है इससे हमारे कोई भी प्रोडक्ट ख़राब नहीं होंगे, ईजिली हम काम कर सकते हैं। तो धीरे धीरे इसकी क्वांटिटी को लगाना है एंड स्प्रेड करते जाना है और डैब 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 करके सारे कॉर्नर्स पर इसे अच्छे से स्प्रेड करना है। तो इसी तरह से जितने भी मैंने पीसेस तैयार किए थे उन सब में रेजिन की एक एक कोटिंग लगा दूंगी मैं। हल्की हल्की कोटिंग ही रखना है, बहुत ज़्यादा करेंगे तो पूरा का पूरा रेजिन नीचे गिर जाएगा। उसके बाद 24 आवर्स ड्राई होने के बाद में ये देखो इस तरह से दिख रहा है, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग में ये रेडी हो गया है एंड बैक साइड पे भी कुछ भी नहीं लगा है। एंड you know 24 hours के पहले इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना है, कॉर्नर में रखना है और बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। सो, मुझे तो ये diy बहुत ही पसंद आया। आप भी इस diwali अपने घर को डेकोरेट कीजिए एंड एंजॉय कीजिए। Happy Diwali to everyone.